मित्रों नमस्ते। हिंदी व्याकरण में आज हम Samas Prakaran की बात करेंगे। मित्रों, पूरी हिंदी व्याकरण को एक व्यावहारिक दृष्टिकोण से हमें दो रूपों में, दो भागों में बांट करके देखना चाहिए। एक वह भाग है व्याकरण का जिससे नए शब्दों का निर्माण होता है, जिसको हम शब्द संरचनात्मक पक्ष कहते हैं। एलडीसी परीक्षा में एक बार एक प्रश्न आया था कि निम्न में से किस विकल्प में शब्द संरचना का संगठक तत्व नहीं है। उसका अर्थ यह था कि शब्दों की, नए शब्दों का निर्माण करने वाले कौन-कौन से पक्ष है हिंदी व्याकरण में। तो हमें यह जानना चाहिए कि हिंदी व्याकरण में चार चीजें ऐसी है जिससे नए शब्दों का निर्माण होता है, और वह है उपसर्ग, प्रत्यय, समास और संधि। कहने का तात्पर्य यह है कि उपसर्गों से हम नए शब्दों का निर्माण करते हैं। जैसे एक हमारे पास शेष शब्द है, अब उस शेष के साथ में जब हम अव अब उपसर्ग जोड़ देते हैं तब शब्द बनता है अवशेष। वी जोड़ते हैं तो विशेष बन जाता है, निर जोड़ते हैं तो निर्शेष बन जाता है, प्रति जोड़ते हैं तो प्रतिशेष बन जाता है, उप जोड़ते हैं उपशेष बन जाता है। तो इसका अर्थ यह हुआ कि उपसर्गों से नए शब्दों का निर्माण होता है। उसी प्रकार प्रत्यय भी नए शब्दों का निर्माण करता है। कैसे करता है? जैसे हमारे पास एक कोई भी शब्द है, जैसे हमने एक दह, देह शब्द लिया और देह में जब हमने एक प्रत्यय जोड़ा तब जो हमारा शब्द बनता है वो दैहिक शब्द है। इसी प्रकार वैज्ञानिक शब्द है, तो वैज्ञानिक शब्द में वी उपसर्ग है, जान मूल शब्द है, एक प्रत्यय है। तो उपसर्ग और प्रत्यय दोनों मिलकर के वैज्ञानिक शब्द का निर्माण करते हैं। ठीक इसी प्रकार से जैसे उपसर्ग और प्रत्ययों से नए शब्दों का निर्माण होता है, ठीक उसी प्रकार से हिंदी व्याकरण में संधि से भी नए शब्दों का निर्माण होता है। जैसे रमा एक शब्द था, ईश एक शब्द था, और रमा और ईश को जब हमने जोड़ दिया तब एक नया शब्द बन गया रमेश। ऐसे अनंत हजारों हजारों उदाहरण हो सकते हैं। इसका मतलब यह हुआ कि संधि से भी नए शब्दों का निर्माण होता है। जिस प्रकार संधि से नए शब्दों का निर्माण होता है, उसी प्रकार समास से भी नए शब्दों का निर्माण होता है। और आज हम उसी Samas Prakaran की बात कर रहे हैं। समास से नए शब्दों का निर्माण कैसे होता है यह हमें जानना चाहिए। देखिए, हमारे पास जैसे एक वाक्य है, महान है उदय जिसका। हम थोड़ी सरल चीजों से आज की कक्षा की शुरुआत कर रहे हैं। महान है उदय जिसका, जब हम यह कहते हैं तो हमने क्या किया, समास में हम जानते हैं कि विभक्ति चिन्ह और अव्यय इत्यादियों का या मध्यम जो पद आए हुए हैं दोनों पदों के मध्य, जिनको हम पद कहते हैं, उनका लोप करके एक नवीन और स्वतंत्र पद बनाया जाता है, जिसको समास के क्षेत्र में समस्त पद के नाम से जानते हैं।
तो महान है उदय जिसका, ये एक वाक्य था, उसमें है और जिसको को जिसका जिस जिसको ये दो पद हमने हटा दिए और महा और उदय को जोड़ दिया तो एक नया शब्द बना और वह शब्द है महोदय। तो ये महोदय जो शब्द है, इसमें हिंदी व्याकरण के दो दो पक्ष काम कर रहे हैं। पहला तो हमने क्या किया, पदों में न्यूनता करी। कैसे? महान है उदय जिसका, इसमें है और जिसका को हमने हटा दिया, और फिर महा और उदय जो हमारे पास में दो पद रहे थे, उन पदों के मध्य हमने संधि कर दी। एक बहुत ही महत्वपूर्ण बात यहां से समझ में आती है कि पहले किसी भी जो शब्द होता है, शब्द निर्माण की प्रक्रिया में पहले समास कार्य करता है, मानी समास से हम शब्दों में शब्दों की न्यूनता करते हैं, पदों की न्यूनता करते हैं, और संधि जो है वो वर्णों को कम करती है। इससे स्पष्ट होता है कि समास एक पद के स्तर की प्रक्रिया है, जबकि संधि जो है वो वर्ण स्तर की प्रक्रिया है, ऐसा हमें जानना चाहिए। आइए, ये कुछ बातें थी जिसको हमने ये जाना कि ये चार चीजें हैं, उपसर्ग, प्रत्यय, समास और संधि, जिससे हिंदी भाषा में नए शब्दों का निर्माण होता है। आज इस समास की बात करें तो पहले तो देखिएगा, ये आपको दिख रहा है, इस कर्सर पे ध्यान दीजिएगा, समास का जो संबंध है वो शब्द व्युत्पत्ति पक्ष है। इसका अर्थ मैं बता चुका हूं कि शब्दों का निर्माण करने में समास की आवश्यकता होती है। समास नहीं होता तो हमारी भाषा का स्वरूप कैसा होता। जैसे आज हम जिसको दही बड़ा कहते हैं, उसका पूरा एक वाक्य था कि दही में डूबा हुआ है जो बड़ा। तो आज हम यह नहीं कहते हैं कि मैं उस विवाह उसमें गया था और वहां जाकर के दही में डूबा हुआ है जो बड़ा वह खा के आया हूं। हमने एक दही बड़ा पद बोला, यह समस्त पद है। इसी प्रकार से मैं ऐसे नहीं कहूंगा कि मैं रेल पर चलने वाली गाड़ी से छत्तीस गढ़ों के समूह में जा रहा हूं, अपितु मैं रेल पर चलने वाली गाड़ी के लिए मैंने एक पद बनाया और वह है रेलगाड़ी। इसका अर्थ यह हुआ कि समास नहीं होते तो हमारी भाषा बहुत बोझिल होती। भाषिक सौंदर्य की दृष्टि से, अभिव्यक्ति के सौंदर्य की दृष्टि से और सशक्त अभिव्यक्ति के लिए समासों की उपयोगिता भाषा में नितांत ही आवश्यक है। तो देखिएगा, ये बात थी। अब यहां पर ये देखिएगा, समास जो है उसका विलोम शब्द क्या है? व्यास है, क्योंकि समास का अर्थ ही होता है संक्षेप और व्यास का मतलब फैलाव, विस्तार कर देना। तो समास और व्यास। इसी प्रकार से संधि जो है उसका विलोम शब्द होता है विग्रह।
संधि हम जोड़ने को कहते हैं और विग्रह जो है वो अलग करने को कहते हैं, टूटने को कहते हैं, तोड़ने को कहते हैं, जिसको हम संधि के क्षेत्र में विच्छेद कहते हैं। लेकिन जब आपसे समास का विलोम शब्द पूछे तो व्यास होगा और संधि का विलोम शब्द पूछे तो विग्रह होगा, ये ध्यान रखना चाहिए। एक ये प्रसंग प्राप्त यहां पर देखिएगा, मैंने लिखा है कि उपसर्ग जो है उसका विलोम शब्द जो है वो परसर्ग है और परसर्ग का विलोम शब्द उपसर्ग है। मित्रों, यदि आपके विकल्प में उपसर्ग का विलोम शब्द पूछे और परसर्ग नहीं दिया हुआ हो तो ये ध्यान रखिएगा प्रत्यय भी किया जा सकता है, क्योंकि उपसर्ग वे शब्दांश होते हैं जो शब्द के आरंभ में जुड़ते हैं और प्रत्यय वे शब्दांश होते हैं जो शब्दों के अंत में जुड़ते हैं। तो इस दृष्टि से ये चार चीजें हमने सीखी है। समास का विलोम व्यास होता है, संधि का विग्रह होता है, उपसर्ग का परसर्ग, और परसर्ग नहीं हो तो फिर प्रत्यय आप इसका विलोम शब्द कर सकते हो। ये एक अलग बात थी। चलिए आइए हम अब बात करते हैं कि ये समास शब्द बना कैसे। समास जो शब्द है उसमें सम उपसर्ग है। सम का अर्थ होता है सम्यक या भली भांति, और संस्कृत की दृष्टि से यदि मैं विवेचना करूं तो ये अस धातु होती है और अस धातु में ये प्रत्यय जो आप देख रहे हो ये घय प्रत्यय है। घय प्रत्यय में अ शेष रहता है और जो अ है यह अस धातु का ये आ बन जाएगा और ये आस बन जाता है। इसलिए हम हिंदी में यहां से इसको पकड़ते हैं कि सम उपसर्ग के साथ में आस मूल शब्द है, सम और आस को जोड़ते हो तो समास बनता है और इसका जो शाब्दिक जो अर्थ होता है वह होता है संक्षेप, मानी संक्षेप संक्षिप्तीकरण जो है वही समास है। कोई बात, कोई चीज इतनी बड़ी है, कोई वाक्य इतना बड़ा है और हम उसको फैला करके जब इतना सा कर देते हैं वही समास है। समास और संक्षेप ये परस्पर पर्यायवाची शब्द हैं, हमें ये बात ध्यान रखनी चाहिए। चलिए अब यहां पर एक बहुत ही महत्वपूर्ण परिभाषा जो संस्कृत व्याकरण में चलती है लेकिन हिंदी की दृष्टि से बहुत ही उपयोगी है, और वो क्या है, हिंदी का विद्यार्थी इस परिभाषा को जरूर रट ले। अनेक पदानाम एक पदि भवनम समासः उच्यते। इसका अर्थ ये हुआ कि अनेक पदानाम, जहां पर अनेक पद थे, उन अनेक पदों को जब हमने एक पद बना दिया, बहुत सारे पद थे एक वाक्य में, उन बहुत सारे पदों को जब हम एक पद बना देते हैं, वह एक पद होने की जो प्रक्रिया है वही समास कहलाती है। मित्रों, अनेक पद जो हैं उसको हमें यह समझना चाहिए कि विग्रह वाक्य में आपसे कोई पूछे कि विग्रह वाक्य क्या होता है, तो विग्रह वाक्य का मतलब होता है जिसमें अनेक पद होता है, जिसमें अनेक पद होते हैं वह विग्रह वाक्य होता है। और एक पदी भवनम, एक पद क्या होता है, सामा, सामासिक प्रक्रिया में जिसको हम समस्त पद कहते हैं, समस्त पद या सामासिक पद जिसको हम कहते हैं वह ही एक पद है और अनेक पदों को एक पद बना देने की जो प्रक्रिया है उसी का नाम समास है। देखिए समास के ये आपको दिख रहा है सम और आस से बना है, सम मानी सम्यक रूप से और आस मानी बिठाना या जोड़ना। इसका मतलब ये हुआ कि सम्यक रूप से जोड़ना ही समास है। अब ये देखिएगा अनेक पद कैसे है। ये एक वाक्य देख रहे हैं आप, वह जो चक्षु से श्रवण करे। इस वाक्य में एक, दो, तीन, चार, पांच और छह पद है। अब हम एक तो यह कहें कि वह जो चक्षु से श्रवण करे और उसकी जगह एक बात हम ये कहें कि चक्षु श्रवा, सुनने में या अभिव्यक्ति में कौन सी बात आपको कर्णप्रिय लग रही है, तो सबका उत्तर एक ही होगा कि चक्षु श्रवा ज्यादा उपयुक्त है। वह जो चक्षु से श्रवण करे, इसमें वह जो से करे इसको हटा दिया, एक पद चक्षु रहा, दूसरा श्रवण रहा, हमने इसको साथ में बिठा दिया और यह शब्द बन गया चक्षु श्रवा। इसका मतलब क्या हुआ कि जो छह पद थे, छह पद की जगह हमने दो पद ले लिए और समास में इन्हीं पदों को हम पूर्व पद और उत्तर पद कहते हैं। आमतौर पर समास में दो पद होते हैं, प्रथम पद और उत्तर पद, लेकिन यह आवश्यक नहीं है। संस्कृत और हिंदी में एक मूलभूत अंतर है। संस्कृत में समासों का जो उपयोग किया गया, चाहे जितने भी बड़े कवि, जितने आप कालिदास ले लीजिएगा, भारवी ले लीजिएगा, दंडी विशेष रूप से जाने जाते हैं, बाणभट्ट, उन सबने समासों का उपयोग काव्य में क्लिष्टता उत्पन्न करने के लिए किया था। लेकिन हिंदी की एक बहुत, हिंदी सरल भाषा है, राष्ट्रभाषा है, जनभाषा है, इसलिए हिंदी में समासों का उपयोग पांडित्य प्रदर्शन के लिए नहीं होता है। यहां पर भाषिक सौंदर्य की अभिवृद्धि के लिए समासों का उपयोग हम करते हैं। यहां पर ये चक्षु और श्रवा दो पद की मैं बात कर रहा हूं और मैं ये कह रहा था कि हिंदी में सामान्यतया ऐसा कहा जाता है कि दोनों पदों के मध्य आए हुए विभक्ति चिन्ह और अव्यय और पदों का लोप करने पर जो बनाया जाता है उसको हम समस्त पद कहते हैं। लेकिन मित्रों ऐसे बहुत सारे पद हैं हिंदी में जिसमें दो से अधिक पद हम देखते हैं, जैसे तन मन धन है, जैसे जन मन मंजू मुकुल मल हरनी। ये विशेष करके दो से अधिक पदों का प्रयोग जो है वो हिंदी व्याकरण में जो छह समास है कुल, उन छहों समासों में से जो द्वंद्व समास है उसमें दो से अधिक पदों का प्रयोग होता है, ये हमें जानना चाहिए। तो ये एक और नई बात हमने यहां पर सीखी कि समास में क्या होता है कि पदों की न्यूनता होती है और संधि में क्या होता है कि वर्णों की न्यूनता होती है। तो संधि वर्ण स्तर की प्रक्रिया हो गई और समास जो है वो पद माने शब्द स्तर की प्रक्रिया हो गई। अब एक बहुत बड़ी जो बात है, देखिए ये विग्रह वाक्य है और ये समस्त पद है। इस विग्रह वाक्य और समस्त पद में क्या संबंध होना चाहिए?
तो मित्रों, ये आपको ध्यान रखना है कि जो अर्थ ग्राह्यता विग्रह वाक्य से होती है, कहने का तात्पर्य यह है कि जो अर्थ हमें विग्रह वाक्य माने अनेक पदों से प्राप्त हो रहा है, अनेक पदों को सुनने से जो अर्थ हमारे मस्तिष्क में आ रहा है, वही अर्थ और वही अर्थ ग्राह्यता समस्त पद से होनी चाहिए। समस्त पद और विग्रह वाक्य में अर्थ के स्तर पर समानता होनी चाहिए। विग्रह वाक्य से जितना अर्थ की प्राप्ति हो रही है उतने ही अर्थ की प्राप्ति समस्त पद से होनी चाहिए, तभी समास की सही प्रक्रिया पर सही प्रक्रिया है, अन्यथा नहीं। अब देखिएगा, संक्षेप में न्यूनतम शब्दों द्वारा अधिकतम अर्थ की प्राप्ति हेतु समास का उपयोग किया जाता है। हम विग्रह वाक्यों के स्थान पर क्यों समस्त पदों का प्रयोग करते हैं, तो हमें यह जानना चाहिए कि संक्षेप में न्यूनतम, हर संसार का प्रत्येक प्राणी चाहता है कि मैं कम से कम बोलूं और उसकी अधिक से अधिक अभिव्यक्ति हो, और कदाचित यही जो हमारी इच्छा थी, यही जो हमारी सोच थी, हर व्यक्ति चाहता है मैं कम से कम काम करूं और उसका अधिक से अधिक फल मिले। इसी प्रकार से एक वाग्मी जो श्रोता होता है वह भी चाहता है कि मैं कम से कम बोलूं और उसका अर्थ अधिक से अधिक हो। तो संक्षेप में यदि आपसे कोई पूछे कि समासों का उपयोग क्या है, तो ये ध्यान रखिएगा, संक्षेप में न्यूनतम शब्दों द्वारा अधिकतम अर्थ की प्राप्ति ही समास की उपयोगिता है। यही समास का महत्व है, यही समास की उपादेयता है, तो ये ध्यान रखिएगा। अब ये जो समास जो शब्द है, इसका अर्थ क्या है? यदि आप देखो तो सम्मिश्रण, समास का पहला अर्थ हम सम्मिश्रण ले सकते हैं। सम्मिश्रण का मतलब है सम्यक रूप से मिश्रण। एक बहुत सारे पद थे, उसमें से हमने कुछ पदों और विभक्ति चिन्हों का लोप किया और जो दो पद थे उसका ठीक ढंग से हमने मिला दिया, मिश्रण कर दिया। जैसे गज के आनंद के समान है जो आनंद, या है जिसका आनंद, ये एक बहुत बड़ा वाक्य था। हमने इसमें एक पद गज रखा और दूसरा पद आनंद रखा, और हमने फिर गज आनंद नहीं कहते हुए उसको और मिला दिया, मानी संधि कर दी, गजानन। ये गजानन जो शब्द है यही सम्मिश्रण है। समास का एक अर्थ शब्द रचना भी होती है। मैंने आपको आरंभ में बताया कि समास का संबंध जो है वो शब्द रचना से है। समास पूर्णता को भी कहते हैं, क्योंकि जो अर्थ विग्रह वाक्य से था वही अर्थ जो है समस्त पद से होना चाहिए। और विग्रह को संक्षिप्त कर दिया तब हमने उसको समास कहा, इसलिए समास का एक अर्थ संक्षिप्तता हो गया। एक अर्थ हम समास का समाहार भी लेते हैं। अर्थ यह है कि समाहार मानी मिला देना, सम्यक रूप से आहारित कर देना। जो काम के पद थे उनको हमने रख दिया और अनावश्यक पदों को हमने काट छांट करके जो समस्त पद बना दिया, इसका मतलब समाहार हो गया। तो ये ध्यान रखिएगा।
ये हमने समास के बारे में कुछ चीजें जानी। अब आगे चलिएगा, ये देखिएगा मित्रों, ये देखिएगा कि विग्रह वाक्यों के स्थान पर समस्त पद का प्रयोग क्यों किया जाता है। हमें केवल ये नहीं समझना है कि ये कौन से समास का उदाहरण है, हमें समास की उपादेयता क्या है, आज की कक्षा इसी पर है। तो विग्रह वाक्यों के स्थान पर जो समस्त पद है उसका प्रयोग भाषिक सौंदर्य में अभिवृद्धि उत्पन्न करता है। भाषिक सौंदर्य का मतलब है, जैसे मैं आपको कहूं, आपको कोई पूछता है कि आप कहां गए थे और आप कहते हैं कि भाई मैं कहीं जो है विवाह समारोह था उसमें गया था। अब आप कहते हैं, आपको कोई पूछता है कि आप क्या खा के आए, तो हम हम यदि यह कहें कि दही में डूबा हुआ था जो बड़ा, घृत में मिश्रित था जो अन्न वह खा के आया हूं, या रस में डूबा हुआ है जो गुल्ला वह खा के आया हूं, तो ये कितने बोझिल वाक्य बन गए। उसकी जगह यदि हमने दही बड़ा, घृतान और रसगुल्ला इन तीन पदों का प्रयोग किया जो कि क्या है, समस्त पद है, इससे क्या हुआ, जो भाषिक सौंदर्य था उसमें अभिवृद्धि हो गई। जो भाषा का जो सौंदर्य था वह उत्कृष्ट हो गया, वह सुनने में कर्णप्रिय हो गया। और यही कारण है कि भाषा में समस्त पदों का प्रयोग करते हुए हम हमारी अभिव्यक्ति को सशक्त कर सकते हैं, मजबूत कर सकते हैं, सौंदर्यशाली कर सकते हैं। जैसे देखिएगा, एक कोई स्त्री है, वह स्त्री जा रही है और हम उसके लिए कहते हैं कि एक पति का व्रत लेने वाली है जो स्त्री, वह जा रही है। कदाचित हो सकता है कि एक पति का व्रत लेने वाली है जो स्त्री, यह बोलने से सामान्य व्यक्ति को यह समझ में भी नहीं आए कि आपने बोला क्या है। लेकिन उसके स्थान पर यदि आपने पतिव्रता शब्द का प्रयोग किया तो पतिव्रता सुनने में भी शब्द अच्छा है और अर्थ की दृष्टि से भी पतिव्रता शब्द जो है वह उसका अर्थ है एक पति का व्रत लेने वाली। ये इतना बड़ा वाक्य था, इसकी जगह हमने एक समस्त पद बना दिया पतिव्रता। इसका मतलब क्या हुआ कि भाषिक सौंदर्य जो था वह बढ़ गया। इसी प्रकार से जैसे हम कहते हैं कि दश है आनंद जिसके, इसकी अपेक्षा यदि आप दशानन कहोगे तो जो कहन का कहन जो अभिव्यक्ति जो है उसका सौंदर्य स्वयं में वृद्धित हो जाता है। इसलिए समास का उपयोग जो है हमारे हमारा जो हमारी जो अभिव्यक्ति है उस अभिव्यक्ति को <clears throat> हम सशक्त और अच्छा और कैसे बना सकते हैं उसके लिए भी होता है, ये ध्यान रखिएगा। इसी प्रकार पानी के बहाव से चलने वाली है जो चक्की, यदि इसका आप इस प्रकार से प्रयोग करते हो तो कदाचित हो सकता है कि कोई समझे ही नहीं कि पानी के बहाव से चलने वाली है जो चक्की। इसकी जगह यदि आप पनचक्की शब्द का प्रयोग करते हो तो जो है आपका आपका जो कहन की जो अभिव्यक्ति थी उस अभिव्यक्ति का सौंदर्य बढ़ गया और अर्थ की ग्राह्यता भी ज्यादा सशक्त हो गई। मित्रों, ये पनचक्की जो शब्द है ये समस्त पद है और पानी के बहाव से चलने वाली है जो चक्की, ये एक विग्रह वाक्य है। आमतौर पर यदि किसी विद्यार्थी से यह पूछा जाए कि समास कहते किसे हैं, तो सबकी एक रटी रटाई चीज ये होती है कि दो या दो से अधिक पदों के मध्य आए हुए विभक्ति चिन्हों का लोप करके जो बनता है उसे हम समास कहते हैं। ये परिभाषा समास की सर्वांगीण परिभाषा नहीं है। तो समास की सर्वांगीण परिभाषा क्या हो सकती है, इसके बारे में हमें जानना चाहिए। देखिए यहां से पकड़िएगा, ये पानी के बहाव से चलने वाली है जो चक्की। अब इसमें मुझे ये बताइए, इसमें विभक्ति चिन्ह तो है ही नहीं कहीं, या विभक्ति चिन्ह मानो तो आप के और से को मान लो, जबकि बहाव चलने वाली और है जो, ये सब लुप्त हुए हैं। इसका मतलब ये हुआ कि समास में केवल विभक्ति चिन्हों का ही लोप नहीं होता, अपितु समास में दो जो सार्थक पद, जिसको हम पूर्व पद और उत्तर पद कहते हैं, उनके मध्य आए हुए विभक्ति चिन्हों के साथ में ये अव्यय इत्यादि जो हैं, या ये पद जो है जिसको हम मध्यम पद कहते हैं, इनका लोप होता है, तब समस्त पद बनता है। यह भी ध्यान रखिएगा, समास दो पदों के मध्य आए हुए विभक्ति चिन्हों का लोप केवल और केवल तत्पुरुष समास में होता है। इस बात को विशेष आपको ध्यान रखना है। तो ये एक बात हो गई। अब आगे चलते हैं। देखिए, विग्रह वाक्य में आए हुए विभक्ति चिन्ह तथा अव्यय आदिकों के लोप करने के अनंतर शेष रहे दोनों पदों के मध्य यदि संधि हो रही है तो हमें संधि अवश्य करनी चाहिए। ये एक बहुत महत्वपूर्ण बात है। विग्रह वाक्य का मतलब हम जानते हैं जिसमें अनेक पद होते हैं, और विग्रह वाक्य में आए हुए जो विभक्ति चिन्ह या अव्यय इत्यादि, देखो ये अव्यय इत्यादि या जो मध्य पद जो है, पदों के मध्य जो पद आए हैं दोनों पदों के मध्य, उनका जब हम लोप करते हैं और जो हमारे सामने जो दो पद रह जाते हैं, उन दो पदों के मध्य यदि संधि हो रही है तो हमें निश्चित रूप से संधि करनी चाहिए, नहीं तो गलत हो जाएगा। देखिए, जैसे मैंने एक शब्द बोला, शट है आनंद जिसके, ये एक विग्रह वाक्य है। इस विग्रह वाक्य में है और जिसके को मैंने हटा दिया तो शट और आनंद मेरे पास बच गया। अब मैं ऐसे नहीं कह सकता कि मैं शट, शट आनंद के मंदिर गया हूं, यदि ये बोलूंगा तो गलत हो जाएगा। तो शट और आनंद को जब जोड़ूंगा तब शब्द क्या बनेगा, षडानंद। इसका मतलब सीधा सीधा ये अर्थ हुआ कि विग्रह वाक्य में विभक्ति चिन्ह इत्यादि का जब हम लोप कर देते हैं और जो दो पद पीछे बच जाते हैं उनके मध्य यदि संधि हो सकती है तो संधि अवश्य करना चाहिए, यह हमें ध्यान रखना चाहिए। जैसे देखिएगा एक वाक्य है, वह जो द्वारका नामक नगरी का ईश है, ये आपको दिखाई दे रहा है, वह जो द्वारका नामक, एक तो द्वारिका नहीं होता है, द्वारका शब्द है, वह जो द्वारका नामक नगरी का ईश है। मैंने क्या किया, वह को हटाया, जो को हटाया, नामक नगरी का और है को हटा दिया, पीछे क्या बचा? देखो एक पद रहा द्वारका और दूस ईश, दूसरा जो शब्द है वह ईश रहा। अब मैं ऐसे नहीं कहूंगा कि वे द्वारका ईश है, क्योंकि द्वारका वाला आ और ईश वाला ई मिलकर के ए बनकर के ये शब्द द्वारकेश बन जाता है। ये बात आपको गिन के गांठ बांधनी होगी कि दो पदों के मध्य आए हुए जब विभक्ति चिन्ह और अव्यय इत्यादि जो है जिसका हम लोप कर देते हैं और जो दो पद हमारे पास बच जाते हैं उन पदों के मध्य यदि संधि हो सकती है तो अवश्य करनी चाहिए। देखिए जैसे लंबा है जिसका उदर, तो है और जिसका को हमने हटा दिया और लंबा और उदर जो पीछे बचा, इसमें लंबा और उदर को जब हमने संधि की तो गुण संधि होकर के शब्द क्या बना, लंबोदर। तो हमें लंबा उदर नहीं बोलना चाहिए कि मैं लंबोदर के मंदिर जाके आया हूं, हमें लंबोदर शब्द का प्रयोग करना चाहिए। कहने का मतलब स्पष्ट है कि विग्रह वाक्यों में जो विभक्ति चिन्ह है उनका लोप करने के बाद में जो पद बचते हैं उनके मध्य संधि अवश्य होनी चाहिए। इसी प्रकार षडानन की बात कर रही थी, गज के आनंद के समान है जिसका आनंद, तो गज और आनंद दो पद थे और फिर हमने उसमें संधि कर दी, गजानन शब्द बना। इसी प्रकार ये पुरुषोत्तम बहुत अच्छा शब्द है। पुरुषों में है जो उत्तम, पुरुष है जो उत्तम, वह जो उत्तम पुरुष है, तो पुरुष और उत्तम ये दो पद रहे, इसमें तीन तीन समास है। पुरुषोत्तम शब्द में तत्पुरुष समास भी है, सप्तमी तत्पुरुष पुरुषों में उत्तम, पुरुष है जो उत्तम कर्मधारी समास भी है, और वह जो वह पुरुष जो उत्तम है या पुरुषों में उत्तम है जो वह, ऐसा करेंगे तो यहां पर बहुव्रीहि समास हो जाएगा। खैर वह अलग बात है, इसके बारे में हम आगे बात करेंगे कि एक ही समस्त पद में एक से अधिक जब समास होते हैं तो ऐसी दृष्टि में हमें क्या करना चाहिए। लेकिन अभी मैं ये समझा रहा हूं कि पुरुष और उत्तम ये जो दो पद थे, मैं ऐसे नहीं कह सकता कि ये पुरुष उत्तम है, इसके मध्य मुझे संधि करनी ही होगी और तब शब्द बनेगा पुरुषोत्तम। इसी प्रकार से नर है जो अधम, या नरू में है जो अधम, या वह जो अधम नर है, ये विग्रह कैसे भी किया तो ये शब्द क्या बना बोलो, नराधम। इसी प्रकार घोड़ों की दौड़, ये तद्भव संधि है।
घोड़ों की जो दौड़ है, वो घोड़ा जो शब्द था, ये संधि नियमों के अनुसार घोड़ा जो है उसका घुड़ हो जाता है। जैसे घोड़े पर सवार, ये एक विग्रह वाक्य था, हमने पर को हटाया और घोड़ा और सवार पीछे रहा। अब घोड़ा और सवार के मध्य संधि करते हुए हमने ये शब्द को बना लिया घुड़सवार। ये ध्यान रखिएगा। तो विग्रह वाक्य के बाद में हमें संधि अवश्य करनी चाहिए। एक बहुत महत्वपूर्ण बात, आमतौर पर ये जो चीजें मैं पढ़ा रहा हूं ये सामान्यतः आपको पुस्तकों में नहीं मिलेगी। हमने हमारी पुस्तक हिंदी वृहद व्याकरण कोश और जो नवीन पुस्तक जो आ रही है हिंदी व्याकरण माला, उसमें इसको बहुत विस्तार से समझाया है। क्योंकि ये ऑनलाइन कक्षाएं हैं, इसके माध्यम से मैं जितना आपको समझा सकता हूं, जो मेरी सीमा है उसके अनुसार हम बात करते हैं। चलिए मित्रों, देखिए, पहली बात तो ये ध्यान रखें कि समास के लिए बहुत जरूरी चीज है कि हिंदी में प्रायः, हिंदी हो या क्योंकि संस्कृत में तो ऐसी समस्या है ही नहीं, हिंदी में पांच प्रकार के शब्द होते हैं, तत्सम तद्भव, तत्सम तद्भव, देशज, विदेशज और संकर। तो किस शब्द की क्या प्रकृति है, उस प्रकृति के अनुसार हमें समास करना चाहिए। और यहां पर देखिए मैंने लिखा है कि हिंदी में प्रायः समस्रोतीय, समस्रोतीय का मतलब है समान है जिसका स्रोत, उन शब्दों के मध्य ही समास किया जाता है। मतलब स्पष्ट है कि तत्सम और तत्सम शब्द दोनों तत्सम शब्दों के मध्य समास होता है। जैसे एक शब्द है हमारे पास कार्य और दूसरा शब्द है निपुण, इसका विग्रह होता है कार्य में निपुण, और हमने एक समस्त पद बना दिया कार्य निपुण। तो कार्य भी तत्सम है और निपुण भी तत्सम है, ये दोनों का सम स्रोत है, मानी एक समान स्रोत है। लेकिन आपको, आप यदि कहते हो कि वह काम निपुण है तो ये वाक्य गलत है, ये शब्द गलत है, ये समस्त पद गलत हो जाएगा, क्योंकि ऐसे शब्दों का प्रचलन नहीं है। तत्सम का तत्सम शब्द के साथ ही समास किया जाता है। संस्कृत में इसके लिए आता है समर्थ पद विधि, लेकिन वो संस्कृत का जब समास की बात करेंगे तब हम बात करेंगे उसके बारे में। जैसे देखो पीतांबर शब्द है, पीतांबर शब्द जो है उसमें पीत और अंबर दो पद हैं, पीत भी तत्सम है और अंबर भी तत्सम है। इन दोनों तत्सम शब्दों से जो समस्त पद बना वह पीतांबर है। हमें पीला वस्त्र या पीला अंबर नहीं कह सकते हम, क्योंकि पीला जो है वो तद्भव है और वस्त्र जो है तत्सम है। इसी प्रकार पीला तद्भव और अंबर तत्सम, तो ऐसा प्रचलन नहीं है। हाँ, इसके कुछ अपवाद हैं जिसके बारे में हम बात करेंगे, जिसको हमारे समाज ने, हिंदी समाज ने, या जिसको मानक हिंदी निदेशालय क्रियान्वयन कार्यालय जो है हिंदी के जो मानक वर्तनियों को गढ़ता है, उसने जिन शब्दों को स्वीकृति दे दी, जिनको हम संकर शब्द कहते हैं।
उनमें जरूर अलग अलग प्रकृति के शब्दों में भी समास है। लेकिन यहां पर अभी हम ये बता रहे हैं कि तत्सम और तत्सम ये सामान्य नियम है, अपवाद तो हर जगह है। तद्भव और तद्भव शब्द देखिएगा, जैसे कपड़े, कपड़े के द्वारा छाना गया है जो, इसके लिए एक शब्द आता है कपड़ छन, वो संधि भी हो गई, कपड़ा जो शब्द था उसका कपड़ बन गया और छान छाना गया जो था उसका छन बन गया। तो ये कपड़ छन जो है ये समस्त पद है, और ये कपड़ और छन ये दोनों तद्भव तद्भव शब्द है, मानी इसमें कपड़ भी तद्भव है और ये छन जो है वो भी तद्भव है। लेकिन मैं इसको ऐसे नहीं कह सकता कि वस्त्र छन, यदि ऐसा कह रहा हूं तो ये गलत है। इसी प्रकार एक शब्द है रसोई और एक घर, ये दोनों तद्भव शब्द है, रसोई भी और घर भी, और इसलिए हमने इसको समास करके रसोई घर शब्द बना दिया। मैं रसोई को पाक भी हम कहते हैं ना, तो मैं पाक घर नहीं बना सकता। पाक घर जो है सामासिक दृष्टि से ये समस्त पद जो है नहीं बन सकता, ये ध्यान रखिएगा। ये नियम है कि समस्रोतीय शब्दों के मध्य ही समास करना चाहिए। लेकिन हां, पाकशाला शब्द बन सकता है क्योंकि पाक भी तत्सम है और शाला भी तत्सम है, पाक के लिए है जो शाला, तो पाकशाला शब्द बन जाएगा। ये हमें ध्यान रखना चाहिए। सदैव दो समस्रोतीय शब्दों के मध्य संधि करनी चाहिए। इसी प्रकार देखिएगा, यहां पर हमने पहले ही पढ़ा तत्सम और तत्सम शब्द, फिर तद्भव तद्भव। अब ये दोनों शब्द फारसी फारसी, जिसको हम विदेशज विदेशज भी कह सकते हैं। हर शब्द भी फारसी का है, रोज भी फारसी का है, इसे एक समस्त पद बना, हर रोज और अव्ययीभाव समास का उदाहरण बना। अब इस हर रोज की जगह देखो मैंने आगे क्रॉस का चिन्ह लगा रखा है, प्रत्येक रोज यदि आप कह रहे हो तो ये गलत है, ये बात हमें ध्यान रखनी चाहिए। इसी प्रकार से आबो हवा, आबो और हवा दोनों ही फारसी के शब्द हैं। आबो हवा की जगह पवन, आबो पवन का प्रचलन नहीं है, नहीं हमें करना चाहिए। हमें ये ध्यान रखना चाहिए कि समास दो समान शब्दों में होता है, समान प्रकृति वाले जो शब्द है उसमें होता है। लेकिन मैंने कहा इसका अपवाद क्या हो सकता है। देखिए, कुछ शब्द हैं जो हिंदी जगत ने जिनको स्वीकार किया है। हम जानते हैं कि हिंदी में पांच प्रकार के शब्द हैं, तत्सम, तद्भव, देशज, विदेशज और संकर। तो ये इस प्रकार के जो अपवाद हैं जिनको हम संकर शब्दों की श्रेणी में रखते हैं। आगे मैं इसके बारे में विस्तार से बात करूंगा, लेकिन अभी ये कुछ बहुत जरूरी चीजें हैं जो हमें समास पढ़ने से पहले हमें जानना जरूरी था। देखिए, जैसे मैंने कहा कि अब रेलगाड़ी एक शब्द है, रेलगाड़ी में रेल जो शब्द है ये अंग्रेजी का शब्द है और गाड़ी हमारी हिंदी है। इसका मतलब एक रेल अंग्रेजी और गाड़ी हिंदी, ये समस्रोत नहीं है इनका, ये दोनों शब्द अलग अलग हैं। और जो शब्द बना वो क्या बना, देखो रेलगाड़ी। ये रेलगाड़ी जो शब्द है ये आपको संरचना की दृष्टि से पूछे तो रेल और गाड़ी दो भिन्न भिन्न भाषाओं के शब्द हैं, और दो भिन्न भिन्न भाषाओं के शब्दों से जब एक शब्द का निर्माण होता है तो ऐसे शब्द को हम संकर शब्द कहते हैं। तो रेलगाड़ी जो शब्द है वह संकर शब्द है।
इसी प्रकार से देखिएगा, एक शब्द है बम। ये बम शब्द जो है वो अंग्रेजी का हम सभी जानते हैं, और वर्षक संस्कृत का शब्द है, तत्सम शब्द जिसको आप कह सकते हो। आप इस बम को विदेशज और इसको तत्सम कह सकते हो। मानी दो भिन्न भिन्न प्रवृत्ति वाले, प्रकृति वाले जो शब्द हैं, समस्रोत नहीं है, फिर भी इनके मध्य समास हो रहा है, इसका मतलब अपवाद मान रहे हैं हम इसको। तो ये बम वर्षक, बम को वर्षाने वाला जो यंत्र विशेष है उसके लिए बम वर्षक शब्द का प्रयोग होता है। वर्षक वर्षा करने वाला, बम की वर्षा करने वाला। <clears throat> ये बहुत ही प्रचलित शब्द है। देखिए जिला शब्द जो है वो अरबी का शब्द है। कई बार ये परीक्षा में इस प्रकार से भी पूछा जा सकता है कि जिला किस भाषा का शब्द है। तो जिला जो शब्द है वह अरबी का शब्द है, और अधीश हम जानते हैं अधि उपसर्ग है और ईश मूल शब्द है, ये तत्सम शब्द है जिसको हम संस्कृत का शब्द कहते हैं। और ये शब्द क्या बना, देखो ये जिलाधीश बना। ये जिलाधीश जो शब्द है ये दो भिन्न भिन्न प्रकृति वाले शब्दों से मिलकर बना है, इसका मतलब ये संकर शब्द है। जो हमने ये बात कही कि समास सदैव दो समान शब्दों में होता है, तत्सम तत्सम के साथ, तद्भव तद्भव के साथ, विदेशज विदेशज के साथ, इस इस प्रकार से जोड़ा जाता है। लेकिन ये जो शब्द है ये कुछ शब्द इसके अपवाद है। इसी प्रकार से देखिएगा, एक शब्द है ऑपरेशन। ये ऑपरेशन जो शब्द है वह अंग्रेजी का है। एक तो अंग्रेजी देखो किस प्रकार से लिखा गया है, ये शुद्ध है, मैं शुद्ध अशुद्ध में बताऊंगा आपको विशेष रूप से। और कक्ष शब्द जो है वो हमारा संस्कृत का शब्द है। इस अंग्रेजी और संस्कृत के शब्द से ये शब्द देखो, आप जब किसी चिकित्सा चिकित्सालय में जाते हैं तब वहां पर लिखा होता है ऑपरेशन कक्ष। ऑपरेशन के लिए है जो कक्ष, तो संप्रदान तत्पुरुष हुआ, ऑपरेशन के लिए कक्ष है जो की जरूरत भी नहीं है, तो संप्रदान तत्पुरुष हुआ। कक्ष का निर्माण किसके लिए किया गया कि ऑपरेशन करने के लिए। ये दो भिन्न भिन्न शब्दों से, भिन्न भिन्न स्रोत वाले शब्दों से मिलकर बनने वाले कुछ शब्द थे जिसके बारे में हमने बात करी। आइए आगे बात करते हैं। एक ये बहुत महत्वपूर्ण बात है, अब हम एक नए बिंदु पे आ गए हैं कि समास में लिंग जो है उसका निर्धारण हम कैसे करते हैं। हिंदी भाषा में पुल्लिंग और स्त्रीलिंग, आपसे किसी एक शब्द का जब लिंग पूछा जाता है तो उसका वाक्य में प्रयोग करते हुए हम लिंग का निर्णय करते हैं, हम सभी जानते हैं। लेकिन किसी पूरे समस्त पद का आपसे लिंग पूछ लिया जाए, या जब तक हम लिंग नहीं जानते हैं कि यह समस्त पद किस लिंग का है, पुल्लिंग का है या स्त्रीलिंग का, जब तक हम विग्रह भी नहीं कर सकते। ये देखिएगा, यह बात जो छह प्रकार के कुल समास हिंदी में प्रयुक्त हो रहे हैं, उन समासों में यह बात कर्मधारय समास में सबसे ज्यादा लागू होती है।
कर्मधारय में सबसे, बाकी द्वंद्व में भी हो सकती है, तत्पुरुष में भी हो सकती है। तो ये समस्त पद का लिंग का निर्णय कैसे करना चाहिए? हम जानते हैं कि समस्त पद में कम से कम दो पद होते हैं, एक प्रथम पद और एक उत्तर पद। अब आपको यह ध्यान रखना है कि उत्तर पद का जो लिंग है वही समस्त पद का लिंग होगा। मैं एक उदाहरण आपके सामने रखता हूं। जैसे मैंने एक शब्द बोला महाराजा, बहुत ध्यान से सुनना है। इसमें पहला पद है महा और दूसरा पद है राजा। अब आपको यह देखना है कि उत्तर पद जो है वो क्या है, राजा शब्द है, और राजा किस लिंग में है, पुल्लिंग में है। इसका मतलब महाराजा ये पूरा जो समस्त पद है ये पुल्लिंग का पद है, और इसका विग्रह फिर हम करेंगे महान है जो राजा। लेकिन यदि ये शब्द होता, समस्त पद होता महारानी, और महारानी का आपसे लिंग पूछा जाता तो ये पूरे समस्त पद का लिंग जो है वो उत्तर पद में क्या आया, रानी, उस पर आश्रित होता है। और उसका पूरे का जो विग्रह हम करेंगे वह करेंगे महती है जो रानी। यदि आप <coughs> महान है जो रानी इस प्रकार का विग्रह करोगे तो वो गलत हो जाएगा। इसका मतलब ये हुआ कि समस्त पद का लिंग जो है वो उत्तर पद का जो लिंग होता है वही समस्त पद का लिंग माना जाता है, ये ध्यान रखिएगा। देखिए कुछ शब्द मैंने यहां पर लिखे हैं और शब्द आप समझिएगा। नील गगन और नीलकंठ नील गाय, इन तीनों पदों में आप देख रहे हो, देखो नील, नील और नील, यहां पर गगन शब्द आ रहा है। अब आपको ये देखना है कि नील गगन में गगन जो पद आ रहा है, गगन किस लिंग का है, पुल्लिंग का, तो कैसे विग्रह करोगे, नीला है जो गगन, और कंठ पुल्लिंग का है तो नीला है जो कंठ, और गाय स्त्रीलिंग है तो नीला है जो गाय करोगे तो गलत हो जाएगा। अब ये गाय जो उत्तर पद जो था इसके कारण जो प्रथम पद था उसका लिंग भी स्त्रीलिंग करना पड़ेगा विग्रह में, नीली है जो गाय। इसी प्रकार से एक बहुत महत्वपूर्ण बात बता रहा हूं, जैसे वायु शब्द स्वतंत्र रूप से क्या है, स्त्रीलिंग वायु चल रही है, वायु शब्द स्वतंत्र रूप से स्त्रीलिंग का है। और अब मैं आपसे पूछता हूं कि वायुयान शब्द किस लिंग में है, तो पहला पद वायु है, दूसरा यान है, तो उत्तर पद कौन सा हुआ, यान। और यान जो हिंदी भाषा है उसमें पुल्लिंग है, यान जा रहा है, इसलिए इस पूरे पद का जो लिंग होगा वह क्या होगा, पुल्लिंग होगा। वायु स्त्रीलिंग थी लेकिन यान जुड़ने के कारण वायु में चलने वाला है जो यान, उड़ने वाला है जो यान, इस प्रकार से हम इसका विग्रह करेंगे। लेकिन ये पद देखें आप, एक देखिएगा जलवायु। अब जलवायु जो ये समस्त पद आया है इसका यदि आपसे कोई लिंग पूछे तो निश्चित रूप से आपको समझ में आया होगा कि वायु जो शब्द है वह स्त्रीलिंग का है। इसलिए जल और वायु ये पूरा समस्त पद का यदि आपको कोई लिंग पूछेगा तो ये ध्यान रखेगा ये स्त्रीलिंग होगा, क्योंकि वायु अंत में आया है। और किसी भी समस्त पद का लिंग का निर्णय उत्तर पद जो है उसका जो लिंग होता है, उत्तर पद में आया हुआ जो पद है उसका जो लिंग होता है वही समस्त पद का लिंग माना जाएगा। ये बात एक हो गई। अब देखिएगा एक विशेष तथ्य समास से संबंधित जिसके बारे में हमें जानना चाहिए। मित्रों, समास में देखिएगा, ये परस्पर संबंध रखने वाले दो या दो से अधिक पद होने चाहिए। मैंने आपको कहा कि आमतौर पर हिंदी भाषा में समास में या समस्त पद में दो ही पद होते हैं। द्वंद्व समास इसका बहुत बड़ा अपवाद है। हालांकि द्वंद्व समास के अलावा भी दो से अधिक पद हो सकते हैं, लेकिन द्वंद्व समास में कितने भी पदों का वाक्य एक समस्त पद बन सकता है। आप घर के जितने भी सदस्य हैं उनमें डैश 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 योजक चिन्ह जोड़ते हुए लगाते हुए पूरा एक समस्त पद बना सकते हो। राम, श्याम, गीता, कृष्णन, सोहन, ये पूरा एक पद हो सकता है। इसी प्रकार से मैंने कहा तन, मन और धन, वह एक बात है। लेकिन ये देखो, परस्पर संबंध रखने वाले दो या दो से अधिक पद, ये अधिक पद इसलिए आता है। अब देखो, राजा का पुत्र, यहां पर पुत्र और राजा जो है ये परस्पर संबंध रखने वाले दो पद थे। यदि मैं राजा और यहां पर कुछ भैंस बोल दूं या गाय बोल दूं तो ये संबंध रखने वाला शब्द नहीं है, इसलिए समस्त पद भी नहीं बनेगा। इसलिए परस्पर दो या दो से अधिक जो पद है वह परस्पर संबंध रखने वाले होने चाहिए। ये देखिएगा, राजपुत्र में पहला और दूसरा ये दोनों पदों के मध्य संबंध है। इसी प्रकार <clears throat> राजा का सिंहासन या राजा के लिए है जो सिंहासन, ये राज और सिंहासन के मध्य संबंध था। एक पद देखिएगा, गांधी शताब्दी समारोह, ये परस्पर संबंधित पद है तीन। गांधी की शताब्दी के उपलक्ष्य में किया जाने वाला जो समारोह है वो गांधी शताब्दी समारोह है। एक तो ये ध्यान रखो, गांधी शताब्दी और समारोह में आपको समास पूछे तो यहां पर द्वंद्व समास नहीं होता है, क्योंकि हम क्या करते हैं कि दो या दो से अधिक पद जहां भी देखते हैं वहां पर द्वंद्व समास कर बैठते हैं। नीचे वाला पद देखिएगा, धूप, दीप और नैवेद्य। नैवेद्य का मतलब है निवेदन करने योग्य। जितनी भी सामग्री है वो नैवेद्य है जो देवताओं की चढ़ाई जाती है, तो इसका विग्रह होता है धूप और दीप और नैवेद्य, द्वंद्व समास का उदाहरण है। चलिए ये एक बात हो गई, आगे चलते हैं। ये देखिएगा, ये ध्यान रखिएगा कि समास जो है उसमें संबंध को बताने वाले विभक्ति चिन्हों, मध्यम पद और अव्यय पदों का लोप करके हम क्या बनाते हैं, समस्त पद बनाते हैं। जो हमारी परंपरा, जो शिक्षक या कुछ विद्यार्थी जो आरंभिक है उनके दिमाग में केवल इतना ही होता है कि समस्त पद में दो पद होते हैं और उसके बीच में आए हुए विभक्ति चिन्हों का लोप हो जाता है। अरे भाई, विभक्ति चिन्ह तो होते हैं, इसमें कोई शंका नहीं है, और विभक्ति चिन्ह का लोप करके केवल एक समास होता है छह समासों में, वो है तत्पुरुष समास, उसके बारे में बाद में बात करेंगे। लेकिन मध्यम पद का भी लोप हो जाता है, अव्यय पदों का भी लोप हो जाता है, इससे समस्त पद का निर्माण होता है। तो संबंध को बताने वाले जो विभक्ति चिन्ह और मध्यम पद और अव्यय पदों का जब हम लोप कर देते हैं तो वो जो पद बनता है उसका नाम समस्त पद है, और इन चिन्हों को जब हम वापस प्रकट कर देते हैं तो ये जो है इसका नाम विग्रह है।
एक बहुत ही महत्वपूर्ण बात यह भी ध्यान रखना चाहिए कि समस्त पद का विग्रह करते समय पर्यायवाची पदों का प्रयोग न करें। इस बात को गिन के आपको गांठ बांध लेना है। जब कभी भी समस्त पद का विग्रह करते हैं तो समस्त पद का विग्रह करते समय बहुत ही आवश्यक बात है कि पर्यायवाची पद का प्रयोग नहीं करना चाहिए। जैसे मैंने एक शब्द दिया मुख कमल, मानी कमल के समान है जो मुख, या मुख कमल रूपी मुख। अब कमल का पर्यायवाची पुष्प हो सकता है, सुमन हो सकता है, मुख के पर्यायवाची बहुत सारे आनंद हो सकता है। तो आप विग्रह करते समय कमल और मुख के पर्यायवाची पदों का प्रयोग हमें नहीं करना चाहिए। एक देखिए उदाहरण है, ये बहुत बार बार पूछ, पूछा जाता है, पीतांबर शब्द है। पीतांबर हम जानते हैं पीले को कहते हैं, और अंबर के दो अर्थ होते हैं, एक तो वस्त्र और एक आकाश। लेकिन पीतांबर शब्द में आया हुआ जो अंबर है वो आकाश का पर्याय नहीं है, वो वस्त्र का पर्याय है। अब हमें इस पीत की जगह पीला और अंबर की जगह वस्त्र शब्द का प्रयोग हम नहीं कर सकते। यदि ऐसा करेंगे तो ये गलत है या अशुद्ध है। समास में कभी भी जो समस्त पद है उसका विग्रह जब हम करते हैं तो पर्यायवाची पदों का प्रयोग हमें नहीं करना चाहिए। एक बहुत महत्वपूर्ण बात थी। इसी प्रकार से चरण कमल शब्द है। अब चरण को हम पाद भी कहते हैं, पैर भी कहते हैं, और कमल को हम फूल, पुष्प, सुमन कुछ भी कह सकते हैं। तो विग्रह में इस चरण के पर्यायवाची पदों का और कमल के पर्यायवाची पदों का प्रयोग कभी नहीं होना चाहिए, यह हमें ध्यान रखना चाहिए। इसका विग्रह करने के दो ही तरीके, कमल रूपी चरण या चरण है जो कमल के समान, कोमल जो है चरण है उसको हम कहते हैं चरण कमल, चरणारविंद। हम ऐसे नहीं कह सकते कि फूल के समान है जो चरण, इसका विग्रह ये चरण कमल का विग्रह फूल के समान है जो कमल चरण, ऐसा विग्रह इसका नहीं करना चाहिए। विशेष बात थी कि समस्त पद का विग्रह करते समय पर्यायवाची पदों का प्रयोग नहीं करना चाहिए। मित्रों ये एक और बात है कि पदों में अर्थ तथा प्रयोग के स्तर पर संगति होनी चाहिए, तभी समास की सार्थकता होती है, अन्यथा नहीं। ये जो दो पद आते हैं उसमें प्रयोग के स्तर पर संगति होनी चाहिए, तभी जो है समास की सार्थकता होती है, अन्यथा समास की सार्थकता नहीं होती। ये देखिएगा एक पद है, जैसे मैंने कहा दवा खाना शब्द है। ये दवा हम जानते हैं जो मेडिसिन होती है उसके लिए प्रयुक्त होता है, और ये खाना देखो खा में नीचे ये नुक्ता आपको दिखाई दे रहा होगा। हमें ये ध्यान रखना चाहिए कि दवा और खाना, ये पहली बात तो दोनों समस्रोतीय शब्द है, विदेश शब्द है। हम हमारे हमारा शब्द दवा के लिए औषधि शब्द होता है।
तो यहां पर जिसको हम औषधीय कक्ष कहते हैं, औषधि कक्ष कहते हैं, उसके लिए विदेशी शब्द होता है दवाखाना। तो दवाखाना में प्रयोग और स्तर पर संगति है, ये दवा खाना नहीं चलेगा, ये ध्यान रखना। ये खाना जो है ये खाना स्थान को कहते हैं, और ये जिसमें नुक्ता नहीं है ये खाना भोजन, वह खाना खा रहा है, तो दवा खाना अशुद्ध हो जाएगा। इसी प्रकार डाक खाना आप समझ गए होंगे, और डाक खाना, डाक खाना सही है लेकिन डाक खाना नहीं होगा, ये ध्यान रखिएगा। इसी प्रकार भाव खाना, ये ऐसा कोई शब्द ही नहीं है, हम ऐसे नहीं कह सकते भाव खाना, ये ध्यान रखिएगा। इसी प्रकार भूमि खाना, ये भी कोई शब्द नहीं बन सकता। तो ये ध्यान रखो कि पदों में अर्थ और प्रयोग के स्तर पर संगति होनी चाहिए, तभी समास की सार्थकता होगी, अन्यथा नहीं होगी। एक ही और बहुत बड़ी बात है जिसको आप लोगों को समास पढ़ने से पहले जानना चाहिए, समझना चाहिए। किसी भी समस्त पद में समास का होना दो चीजों पर निर्भर करता है। एक तो समास का प्रयोग हम वाक्य में किस प्रकार कर रहे हैं, तो एक तो वाक्य में प्रयोग और एक उसका विग्रह किस प्रकार से किया गया है। यह बहुत ही महत्वपूर्ण बात है। किसी भी समस्त पद को आप देखने से पहले आप हमें ये देखना चाहिए, यदि कोई समस्त पद वाक्य में प्रयोग के आधार पर दिया गया है तो वाक्य में प्रयोग के आधार पर उसका जो अर्थ है उसके आधार पर हमें उसका निर्णय करना चाहिए कि इसमें कौन सा समास होगा। या फिर आपसे विग्रह देकर के पूछ लिया जाए तो विग्रह के आधार पर भी समस्त पद में जो समास है उसका निर्णय करना चाहिए। तो कोई किसी भी समास का निर्णय करने से पहले हमें उसका प्रयोग देखना चाहिए या विग्रह देखना चाहिए, यह बहुत जरूरी है। देखिए, मैंने एक वाक्य लिखा है कि योगी कुशासन पर विराजमान है। अब एग्जामिनर आपसे यह पूछता है कि इसमें ये जो कुशासन पद है इसमें कौन सा समास है। अब हम ये जानते हैं कि योगी कुशासन पर विराजमान है, इसका मतलब कुशासन जो है वो योगी के बैठने का स्थान है, तो इसका विग्रह होगा कुश से निर्मित है जो आसन, कुश से निर्मित है जो आसन वह कुशासन होता है। कुश और आसन ये दो पद से बना करके मिलकर के दीर्घ संधि होते हुए ये शब्द कुशासन बना, और इसमें मध्यम पद लोपी तत्पुरुष समास है। मैं अभी नहीं जा रहा हूं इस पे कि इस पे क्यों मध्यम पद लोपी तत्पुरुष है, लेकिन यदि वाक्य ऐसा आ जाता कि आजकल सर्वत्र कुशासन दिखाई दे रहा है, तो देखिएगा कु का अर्थ है बुरा और है जो शासन। अब ये कुशासन जो है वो कुश से निर्मित आसन नहीं है, बल्कि ये शासन विशेष्य है और कु उसका विशेषण है। कु और शासन इन दोनों पदों के मध्य विशेषण और विशेष्य का संबंध है, इसलिए यहां पर कर्मधारय समास हमें मानना चाहिए। यह हमें विशेष बात ध्यान रखने की थी। अब देखो, यदि आपसे मैं कहूं कि कुश से निर्मित है जो आसन, ये विग्रह करके पूछूं तो कौन सा समास है कि मध्यम पदलोपी तत्पुरुष है। और यदि मैं आपसे कहूं कि कु मानी बुरा है जो शासन, यदि ये विग्रह करके मैं आपसे पूछूं कौन सा समास है तो कर्मधारी समास होगा। मित्रों, किसी भी समस्त पद में कौन सा समास होगा, इसके लिए दो बातें हमें विशेष रूप से ध्यान रखनी चाहिए। एक तो उसका वाक्य में प्रयोग और एक उसका विग्रह। अब दूसरी बात, यदि जैसे मैंने एक पीतांबर शब्द दिया, अब मैंने पीतांबर शब्द दिया तो पीतांबर शब्द में मैंने आपसे समास पूछा, तो पीतांबर शब्द में मैंने अव्ययभाव भी दिया, कर्मधारी भी दिया, बहुब्रीहि भी दिया, तत्पुरुष भी दिया, तो पीतांबर शब्द जो है उसमें हमें बहुब्रीहि चुनना चाहिए। क्यों चुनना चाहिए, आगे बात आएगी। लेकिन यदि मैंने विग्रह करके दिया पीत है जो अंबर, तो फिर अब मैंने ऑप्शन वही रखे हैं, विकल्प वही है, तो फिर आपको कर्मधारी चुनना होगा, बहुब्रीहि नहीं होगा, क्योंकि विग्रह में आपको पीत है अंबर जिसके ऐसा नहीं दिया था। यह विशेष बात ध्यान रखने की थी जो हमें ध्यान रखना चाहिए। इसी प्रकार देखिएगा, अहमद द्वारा आबाद, ये विग्रह करके पूछा जाए तो ये कर्ण तत्पुरुष है, और अहमद द्वारा आबाद है जो वह नगर विशेष, यदि ऐसा विग्रह आ रहा है तो ये बहुब्रीहि समास का उदाहरण बन जाएगा। इसका मतलब अहमदाबाद जो शब्द है उसमें दो समास हो सकते हैं, <coughs> कर्ण तत्पुरुष भी है और बहुब्रीहि भी है। इसी प्रकार आपसे कोई पूछे कि पीत है जो अंबर, ये विग्रह करके पूछे तो कर्मधारय है, और पीत है अंबर जिसके ऐसा पूछा जाएगा तो ये बहुब्रीहि है। ये बात विशेष आपको ध्यान रखनी थी। अब एक और आगे बात जो इससे जुड़ी हुई है मित्रों, किसी भी समस्त पद में ये देखिएगा, यदि एक से अधिक समास है तो हमें वरीयता किसको देनी चाहिए, ये बहुत महत्वपूर्ण बात है। और इसको समझने का एक बार मैं समझा रहा हूं, जब तक Samas Prakaran की कक्षाएं चलेगी आप हमेशा ये ध्यान रखिएगा कि यदि किसी समस्त पद में एक से अधिक समास है और आपसे उसमें समास पूछा गया है तो एक से अधिक का मतलब बहुब्रीहि समास होगा वहां पर, तो हमेशा हमेशा ही हमें बहुब्रीहि समास को चुनना चाहिए। ये एक विशेष बात है। इसका कारण क्या है? क्योंकि बहुब्रीहि जो समास है वह अर्थ प्रधान समास है। बहुब्रीहि में अर्थ की प्रधानता होती है। बाकी जितने भी समास है, चाहे तत्पुरुष है, अव्ययीभाव, कर्मधारय, द्विगु और द्वंद्व, ये जो समास है इन समासों में संरचना प्रधान होती है। और मैं आपसे एक बात पूछूं कि हम भाषा को किसके लिए पढ़ते हैं?
अर्थ के लिए या संरचना के लिए? तो आप सबका उत्तर यह होगा कि भाषा में, भाषा का जो प्राण तत्व है वह अर्थ है, संरचना नहीं है। संरचना गौण है और अर्थ प्रधान है, और अर्थ प्रधान एकमात्र समास है। यदि आपसे पूछे कि समासों में कौन सा समास है जो अर्थ प्रधान समास है, तो बहुव्रीहि है। समासों में कौन सा समास है जो विभक्ति आधारित या कारक आधारित समास है, तो तत्पुरुष है। समासों में कौन सा समास जो विशेषण विशेष्य का पर आधारित है, तो वह कर्मधारय है। समासों में ऐसा कौन सा समास है जो जिसमें जो है प्रथम पद अव्यय होता है, तो वह अव्यय भाव है। प्रत्येक समास की अपनी संरचना होती है, लेकिन समासों का जो राजा है या समासों में जो राजा है वह बहुव्रीहि है। इसलिए विशेष बात ध्यान रखिएगा, यदि एक समस्त पद में एक से अधिक समास आ रहे हैं तो वहां पर हमें बहुव्रीहि समास को चुनना चाहिए। यह एक विशेष बात है। देखिए यहां पर लिखा है मैंने कि बहुव्रीहि जो है वो अर्थ प्रधान है और अन्य समास जो है वो संरचना प्रधान है। मित्रों, नीलकंठ पद में यदि आपसे समास पूछा जाए और आपसे मैंने कहा कि नीला है जो कंठ, ऐसे विग्रह करके दिया, तब तो कर्मधारी होगा, क्योंकि विग्रह वाली बात हम कर चुके हैं। लेकिन जब केवल यही पूछा जाए कि नीलकंठ में कौन सा समास है, तो वहां पर हमें कर्मधारी और बहुव्रीहि दोनों है। इसमें नीलकंठ में नीला है जो कंठ और नीला है कंठ जिसका, तो कर्मधारी भी है और बहुव्रीहि भी है। ऐसी स्थिति में हमें बहुव्रीहि चुनना होगा, कर्मधारी नहीं चुनना है, क्योंकि जब किसी समस्त पद में एक से अधिक समास हो रहे हैं या जिनमें एक से अधिक समास होगा वहां पर एक समास बहुव्रीहि होगा, तो वहां पर हमें वरीयता प्राथमिकता जो है वो बहुव्रीहि को देनी चाहिए। बहुत महत्वपूर्ण बात है। इसी प्रकार पीतांबर, पीतांबर शब्द में भी पीत है जो अंबर और पीत है अंबर जिसके, तो कर्मधारी और बहुव्रीहि दोनों है। विकल्प में दोनों आ रहे हैं, बहुव्रीहि को चुनना होगा, क्योंकि बहुव्रीहि जो है सभी समासों में प्रधान समास है। लेकिन मैंने वाक्य में प्रयोग करके पूछ लिया है कि कहां चले राम नाम का पीतांबर तन पर डाले, तो यहां पर पीतांबर का अर्थ भगवान विष्णु नहीं है, भगवान कृष्ण नहीं है, वहां पर कर्मधारी चुनना होगा, क्योंकि पीत है जो अंबर, ऐसा कोई वस्त्र है जो जिस पर राम नाम अंकित है, और ऐसा राम नाम अंकित जो मुद्रित है उसको तन पर डाल करके कहां जा रहे हो, ये इसका अर्थ है। ये बात हमें ध्यान रखनी चाहिए। मैंने कहा पीतांबर डाली पर सूख रहे हैं, तो वाक्य में प्रयोग ध्यान रखो। किसी भी समस्त पद में समास का होना, विग्रह वाक्य और वाक्य में प्रयोग, ये दो चीजें बहुत ही महत्वपूर्ण है। जब मैंने कहा पीतांबर डाली पर सूख रहे हैं तो भगवान विष्णु या कृष्ण डाली पर नहीं सूख सकते, इसलिए हमें ध्यान रखना। इसी प्रकार पुरुषोत्तम शब्द है, पुरुषोत्तम शब्द में तीन तीन समास है। पुरुषों में उत्तम तो कर्म जो अधिकरण तत्पुरुष, पुरुष है जो उत्तम तो कर्मधार्य विशेषण विशेष्य हो जाएगा उत्तम और पुरुष के मध्य, और वह जो वह जो पुरुषों में उत्तम है, जब इस प्रकार का अब हम विग्रह करेंगे, ये तीसरा विग्रह है, तो ये बहुव्रीहि हो जाएगा।
अब पुरुषोत्तम में भगवान श्री राम का विशेषण है ये। पुरुषोत्तम शब्द में आपको तत्पुरुष भी दिया, कर्मधारी भी दिया और बहुब्री भी दिया। आपका विकल्प क्या होगा बताइए आप लोग? बहुब्री होगा। एक से अधिक समास हो रहा है तो हमें बहुब्री को चुनना चाहिए। इसी प्रकार त्रिफला की जो संरचना है, त्रि संख्या फल संज्ञा, संख्या और संज्ञा की संरचना जिसमें होती है वह द्विगु समास है। लेकिन त्रिफला जो पद है उसमें संरचना प्रधान नहीं है, अर्थ प्रधान है। वह तीन विशेष फल, हरड़, बहड़ और आंवला, इसके बारे में मैं विस्तार से बात करूंगा जब मैं आपको द्विगु समास पढ़ाऊंगा। लेकिन त्रिफला में द्विगु भी है और बहुब्री भी है, तो कौन सा चुनोगे? बहुब्री, क्योंकि बहुब्री अर्थ प्रधान है। इसी प्रकार त्रिलोचन में भी वही स्थिति बन रही है। त्रिसंख्या है, ये लोचन देख रहे हो, ये लोचन शब्द जो है वो संज्ञा है, संख्या और संज्ञा का मिलन, और ये संरचना द्विगु समास की है। लेकिन हमें द्विगु नहीं चुनना है, वहां पर बहुब्री चुनना है। इसी प्रकार अष्टाध्यायी में अष्ट और अध्यायी, अष्ट अध्यायों वाली पुस्तक विशेष है। द्विगु की संरचना है, लेकिन समास पूछा जाए और द्विगु के साथ में बहुब्री आ जाए तो बहुब्री को चुनना होगा। हां, बहुब्री जब नहीं है तो हमें संरचना को प्रधान मानना चाहिए, लेकिन संरचना और अर्थ में दोनों में जब लड़ाई होती है तब जीतेगा कौन? अर्थ जीतेगा, ये ध्यान रखिएगा। मित्रों, एक बहुत सामान्य सा प्रश्न है, कई बार परीक्षा में यह पूछा जाता है कि समास के सामान्यतः कितने भेद होते हैं। ये भेद अर्थ और संरचना के आधार पर है। मैंने आपको ये बता दिया है कि छह समासों में अर्थ प्रधान समास है बहुब्री, और पांच समास बाकी जो हैं वह संरचना प्रधान है। और कुल समास की यदि हम बात करेंगे तो वो छह समास है। कौन कौन से हैं सब जानते हैं, अव्ययीभाव, तत्पुरुष, कर्मधारय, द्विगु, द्वंद्व और बहुब्री। इनको हम अलग अलग भागों में पढ़ेंगे, एक एक को क्या विशेषता है, किस प्रकार से हमें इसको पहचानना और समझना चाहिए। लेकिन आज केवल इतना ही समझिए। एक यदि ये प्रश्न ये आ गया कि पदों की प्रधानता के आधार पर, ये देखिएगा, पदों की प्रधानता के आधार पर कितने भेद है समास के, तो ये चार भेद है। और ये प्रश्न आया हुआ है, बहुत सरल सा प्रश्न है, बहुत सीधा सा प्रश्न था, लेकिन हो सकता है कि ये दो नंबर आपसे छीन ले। जब समास के सामान्यतः कितने भेद है ये पूछे या कुल कितने भेद है, तो हमें छह भेद बताना है। लेकिन जो दो पद हैं विशेष करके, उन दोनों की प्रधानता और अप्रधानता, आज तक आपने किताबों में ये पढ़ा है कि प्रथम पद प्रधान और द्वितीय पद प्रधान, ये अप्रधान, ये अप्रधान, ये मुख्य, ये गौण, ये किस प्रकार से प्रधान और अप्रधान होता है, मैं अगली कक्षा में इसकी विस्तार से बात करूंगा। और आपको मेरा समझाना मेरा उद्देश्य है।
ये केवल रटाना नहीं, मैं चाहता था आपको सीधा अव्ययीभाव समास से आपको पढ़ाना शुरू कर देता, कुछ समझ नहीं आता, सब किताबों में लिखा हुआ है। समास के बारे में जो जानने योग्य बातें थी उसको हमें जानना था, समझना था, सीखना था, इसलिए ये कक्षा मुझे आवश्यक लगी कि समास के बारे में कुछ विशेष तथ्य हैं, वो पहले विद्यार्थी जब सीख लेगा तभी हम उसे आगे की कक्षा की तरफ लेके जा सकते हैं। मित्रों, ये पदों की प्रधानता के आधार पर चार भेद हैं। ये देखिएगा, समास में पूर्व पद मानी पहला पद और उत्तर पद मानी जो अंतिम पद है, इन दो पदों के आधार पर यदि हम बात करें, ये टेबल आप एक देख रहे हो, ये देखिएगा, इसमें देखिएगा कैसे इसको देखना है। देखिएगा, ये पूर्व पद है, ये उत्तर पद है, ये स्थितियां आप देख रहे हैं। ये ये जो मैंने राइट का जो निशान लगा रखा है, इसका मतलब पूर्व पद प्रधान है और उत्तर पद यदि अप्रधान है, क्रॉस का निशान है, तो यहां पर जो समास होगा वो अव्ययीभाव होगा। मैं आज सामान्य बात आपको बताऊंगा, प्रधान और अप्रधान कैसे होता है, कैसे हम उसका निर्णय करें, इसके बारे में मैं आगे वाली कक्षा में बात करूंगा। आज ये सीख लें कि पूर्व पद जिसमें प्रधान है वह अव्ययीभाव है, या इसका उल्टा प्रश्न आ गया, ऐसा आ गया कि जिसमें उत्तर पद गौण है वह कौन सा समास है, तो अव्ययीभाव समास है। हम क्या करते हैं, हमने ये रट लिया कि प्रथम पद जिसमें प्रधान है वह अव्ययीभाव है, लेकिन हमें यह भी तो देखना चाहिए कि उत्तर पद जिसमें गौण है वह भी तो अव्ययीभाव हुआ। तो दो तरह के प्रश्न आपसे किए जा सकते हैं, बाकी को आपको ऐसे ही समझना है। मित्रों, ऐसा हो सकता है कि जिसमें पूर्व पद, ये देखो पूर्व पद और ये पूर्व पद जिसमें क्रॉस का मतलब जो गौण है, और यदि उत्तर पद ये राइट का निशान मानी प्रधान है, तो उस समास का नाम क्या है, तत्पुरुष है। प्रश्न कैसे आएगा, आपसे पूछा जा सकता है कि तत्पुरुष समास में कौन सा पद प्रधान होता है, तो एक झटके में आपको बता देना चाहिए कि उत्तर पद प्रधान होता है। आपसे पूछा जा सकता है तत्पुरुष समास में कौन सा पद गौण होता है, यह भी ध्यान रखिएगा। ये बहुत सरल प्रश्न है, लेकिन आपको कहीं भ्रमित भ्रमित न कर दे। पूर्व पद गौण होता है। अब दूसरी बात, एक बहुत महत्वपूर्ण बात, यह प्रश्न आरपीएससी में पूछा गया और भी कई परीक्षाओं में पूछ लिया जाता है। जो HTET की परीक्षा थी उसमें भी यह प्रश्न आया है। मित्रों, क्या होता है कि पुस्तकों में दिया गया है कि पूर्व पद प्रधान अव्ययीभाव, उत्तर पद प्रधान तत्पुरुष, दोनों पद प्रधान तो द्वंद्व समास और दोनों ही अप्रधान कोई तीसरा प्रधान, तो उसको हमें बहुव्रीहि कहना चाहिए। तो देखिएगा, ये बात विशेष समझने योग्य है। तत्पुरुष में हम जानते हैं कि दूसरा पद प्रधान होता है, लेकिन तत्पुरुष का एक सुयोग्य पुत्र है जिसका नाम कर्मधारय है। एक बहुत बड़ी बात बता रहा हूं कि कर्मधारय ये जो समास है ये स्वतंत्र समास नहीं है। कर्मधारय तत्पुरुष का एक भेद है।
तत्पुरुष को भेद की दृष्टि से या पूरे Samas Prakaran में सबसे महत्वपूर्ण या सबसे विहंगम या सबसे ज्यादा जो जिसके उदाहरण मिलते हैं वह तत्पुरुष समास के मिलते हैं। और तत्पुरुष समास का परिवार बहुत बड़ा है, तो तत्पुरुष समास का एक भेद कर्मधारय है। अब आपसे तत्पुरुष में तो कौन सा पद प्रधान होता है कि उत्तर पद प्रधान होता है, ये सब जानते हैं। अब अपने कर्मधारय जब पूछा जाएगा कि कर्मधारय में कौन सा पद प्रधान होता है, तो हमारी समझ में ये नहीं आता, हमें ये लगता है कि तत्पुरुष में दूसरा होता है तो कर्मधारय में पहला ही होता होगा, और हम वहीं पे गलती कर देते हैं। तो ध्यान रखो, तत्पुरुष का यदि भेद कर्मधारय है तो कर्मधारय समास में भी जो प्रधान पद होगा कौन सा होगा, उत्तर पद। और कर्मधारय का जो भेद है वह द्विगु है। वस्तुतः कर्मधारी का भेद द्विगु है, हां आप सही सुन रहे हैं सब लोग, लेकिन हिंदी व्याकरण में तत्पुरुष के दो भेद मान लिए जाते हैं, कर्मधारी और द्विगु। लेकिन यदि प्रश्न ये आ जाए कि द्विगु सीधा किसका भेद है तो कर्मधारी का है, तत्पुरुष का नहीं है, ये ध्यान रखिएगा। क्योंकि कर्मधारी और द्विगु दोनों ही विशेषण विशेष्य वाला संबंध, विशेषण विशेष्य संबंध वाले समास हैं। कर्मधारी में जो विशेष्य और विशेषण है वो संज्ञा और संजी होता है। द्विगु में पहला पद जो विशेषण है वह संख्यावाची होता है। इतना ही अंतर है दोनों में। विस्तार से बात करूंगा जब द्विगु समास पढ़ाऊंगा। अभी ये समझिएगा कि तत्पुरुष, कर्मधारी और द्विगु इन तीनों ही समासों में उत्तर पद प्रधान होता है। मित्रों, इसी प्रकार से देखिएगा, जिसमें दोनों पद प्रधान होते हैं वो द्वंद्व समास होगा, यह ध्यान रखिएगा। और जिसमें दोनों या प्रधान होगा और तीसरा ही को, कोई पद प्रधान होगा वह बहुव्रीहि समास होगा। आज की कक्षा थी, उम्मीद करता हूं आपको समास के विषय में बहुत सारी चीजें स्पष्ट हुई होगी, क्लियर हुई होगी। आगे की कक्षा में हम बात करेंगे विस्तार से इसके एक एक भेद की। तब तक के लिए नमस्ते, धन्यवाद।